हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी का एक और लेटेस्ट टेक video में। 2023 के अंदर क्या VPN use करना सेफ है? क्या VPN हम यूज़ कर सकते हैं? और अगर नहीं कर सकते तो क्यों नहीं कर सकते? और सेफ नहीं है तो क्यों नहीं है? क्या VPN हमारा जो डाटा है, जो हमारे लॉग्स हैं, उसको रखता है? क्योंकि 2022 के अंदर गवर्नमेंट एक न्यू रूल लेके आई थी सभी VPN कंपनी के अंदर। तो कौन कौन सी कंपनीज हैं जिन्होंने इस रूल को अडॉप्ट किया है? क्या सभी कंपनी ने कर लिया है? और क्या VPN लगाने के बावजूद आपको ट्रैक किया जा सकता है? क्या आपकी प्राइवेसी खतरे के अंदर है? बात करेंगे आज इन सभी टॉपिक्स के ऊपर। आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। सबसे पहले VPN क्या होता है? वैसे अगर आप इस video को देखने आए तो आपको पता ही होगा कि VPN होता क्या है, लेकिन फिर भी एक सिंपल और शॉर्ट लैंग्वेज में समझा देता हूँ। VPN का मतलब है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, जिसके अकॉर्डिंग आप लोग अपनी लोकेशन जो है उसको चेंज कर लेते हैं। देखिए मैं आपको बताता हूँ, मान लीजिए कि इंडिया के अंदर कोई वेबसाइट बैन है और वो अमेरिका के अंदर चल रही है, उसको अगर आपको एक्सेस करना, आप VPN डाउनलोड करेंगे, वहाँ पे अमेरिका का सर्वर आएगा, आपको सिलेक्ट करेंगे, तो वहाँ पे होगा क्या, जिस वेबसाइट पर आप एक्सेस करने जा रहे हैं उसको ये पता चलेगा कि आप लोग अमेरिका से इसको एक्सेस कर रहे हैं। तो ऐसा काम करता है, यानी कि आपकी आईपी एड्रेस को चेंज करता है जो VPN होता है। तो इतनी सिंपल सी बात है। क्या VPN use करना सेफ है? अप्रैल 2022 से पहले ना ये बिल्कुल सेफ था, लेकिन उसके बाद में कुछ चेंज हो गया। चेंज क्या हुआ, इंडियन गवर्नमेंट एक रूल लेके आई जिसके अकॉर्डिंग जितनी भी VPN कंपनीज हैं उन सभी को सबसे पहले तो इन सभी के लॉग्स रखने पड़ेंगे। लॉग्स का मतलब ये होता है कि आपने कौन सी वेबसाइट विजिट की, किस टाइम विजिट की, कौन से सर्वर से विजिट की, आपका एक्चुअल आईपी एड्रेस है क्या, मतलब जो भी आप कर रहे हैं ना कुछ भी प्राइवेट नहीं है, वो सारी चीज़ें रखनी पड़ेंगी इन VPN कंपनीज को। और अगर कभी फ्यूचर में इंडियन गवर्नमेंट को कोई जरूरत पड़ती है तो वहाँ से वो उसको ले लेगी, यानी कि आपकी जानकारी वो उन VPN से ले सकती है अगर बाई चांस जरूरत पड़ती है गवर्नमेंट को। तो ये जानकारी इन कंपनीज को पाँच साल तक रखनी है आपकी, पाँच साल के बाद में चाहे तो उसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो इसको लॉग्स बोला जाता है, लॉग्स रखने पड़ेंगे, रूल ये था। और साथ में अगर आपके VPN पे कोई नया यूजर जुड़ रहा है, वो अपना रजिस्ट्रेशन कर रहा है या उसको यूज़ कर रहा है, तो उसको बताना पड़ेगा पहले अपना पर्पज़, यानी कि किस पर्पज़ से वो VPN को यूज़ कर रहा है, वो भी वहाँ पे जरूर याद रखना होगा, यानी कि लॉग्स में रखना होगा उस VPN कंपनी को। तो अप्रैल 2022 के अंदर ये वाला रूल आया। इसको लाने का जरूरत क्या थी? इसके लाने के पीछे गवर्नमेंट का मकसद ये था कि जितने भी आ, साइबर क्राइम वगैरह बढ़ रहे हैं, जितनी भी सारी चीज़ें स्कैम वगैरह बढ़ रही हैं, और फिर जितना डार्क वेब के थ्रू चीज़ें की जा रही है ना, उसको पकड़ने के लिए, कम से कम उसको रोकने के लिए इन सब चीज़ों को किया जाए, ताकि कहीं ना कहीं जो जितने भी गलत काम होते हैं ना, ज़्यादातर VPN या फिर डार्क वेब के थ्रू किए जाते हैं और टोर वगैरह के थ्रू किए जाते हैं, जिससे कि पकड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि उस पर लेयर्स लगी होती हैं जो कि फेक आईपी एड्रेस की होती हैं। तो सर्वर जब आपका आईपी एड्रेस गलत बताएगा, आप इंडिया में बैठ के क्राइम कर रहे हैं लेकिन आपका आईपी एड्रेस बता रहा है अमेरिका वाला, तो आपको पकड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो इस चीज़ को रोकने के लिए गवर्नमेंट का मकसद ये था कि यहाँ पे ये वाला रूल लाया जाए कि जितनी भी VPN कंपनीज हैं वो अपने सभी यूजर्स का लॉग्स रखें। और जैसा मैंने आपको बताया, VPN का यूज ही इसलिए किया जाता है कि आपको कोई ट्रैक ना कर सके, आपको कोई ट्रेस ना कर सके, आपका पता ना लगा पाए कि आप लोग कहाँ से बैठ के यूज़ कर रहे हैं, आपने कौन सी वेबसाइट एक्सेस की, वो सिर्फ आपको पता है और सिर्फ आपको ही पता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। और जितनी VPN कंपनीज हैं अप्रैल 2022 से पहले कोई डाटा नहीं रखती थी, ना ही वो रखते हैं, क्योंकि उनका काम ही ये है कि वो आपको कोई भी लॉग्स वगैरह कुछ चीज़ रखते ही नहीं है। आप जो भी चला रहे हैं, आपने चलाया, बंद कर दिया, that's all, सब कुछ खत्म हो गया।
ये काम होता है VPN का। जब अप्रैल 2022 के अंदर गवर्नमेंट ये वाला रूल आई तो सभी VPN कंपनीज ने ऑब्जेक्शन उठाया और बोला कि भाई हम तो ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि हमारी सर्विसेज ही ऐसी हैं कि हम अपने लॉग्स नहीं रखते अपने यूजर्स के, तो हम ऐसा नहीं करेंगे। और एक तरीके से आप सोचो VPN कंपनीज के पॉइंट से तो वो बिल्कुल सही कह रही है, क्योंकि उनकी सर्विस ही ये है कि वो आपको एनोनिमस रखती है, यानी कि आपका जो प्राइवेसी है वो आप तक रखती है, यानी कि आपका जो आईपी एड्रेस है, आपकी लोकेशन है, वो किसी को पता नहीं लगने देती, उनका काम ही है ये, इसलिए वो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। और वहीं पर अगर आप गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो वो भी अपने इंडिया के लोगों के लिए या फिर अपनी जनता के लिए वो भी सही कर रहे हैं, क्योंकि यार साइबर क्राइम वगैरह काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं और इतने तेज़ी से बढ़ रहे हैं कि लोगों के लाखों लाखों रुपए जा रहे हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें उनके साथ हो रही हैं ना, तो इस चीज़ को रोकने के लिए ये भी सारी चीज़ जरूरत है। खैर जाने दो अब यहाँ पे कौन सही है कौन गलत है, हम इस मैटर में पढ़ने ही नहीं वाले। हमारा तो मकसद ये है कि क्या VPN use करना सेफ है। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि जब ये नियम आया उसके बाद में Nord VPN, Express VPN, इन बड़े बड़ी VPN कंपनीज ने क्या किया, इंडिया के अंदर से अपने जो फिजिकल सर्वर्स हैं ना उनको बंद कर दिया। उन्होंने बोल दिया पहले ही जून के अंदर I think Express VPN और Nord VPN ने बंद कर दिया था कि भाई हम लोग अपने जो फिजिकल सर्वर्स हैं उनको बंद कर रहे हैं इंडिया के अंदर से और हम अपने जो वर्चुअल सर्वर्स हैं वो चालू रखेंगे। तो यहाँ पे जो बड़ी बड़ी कंपनीज है वो जा चुकी हैं और बाकी कंपनीज कुछ ऐसी हैं जो कि अभी हैं। हालांकि इस बात का भी कुछ क्लियर नहीं है, ना ही उसके बाद गवर्नमेंट की तरफ से कुछ है, ना ही कंपनीज ने कुछ कहा कि हम लोग क्या करेंगे क्या नहीं, और काफ़ी सारी कंपनी अभी भी ऑपरेट कर रही है। बाकी बड़ी बड़ी कंपनीज ने अपने फिजिकल सर्वर्स बंद कर दिए और वर्चुअल सर्वर्स वो अपने यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। अब बात ये निकल के आती है भाई सेफ है या नहीं है, तो उसका आंसर मैं आपको अब देने वाला हूँ। देखिए जो बड़ी बड़ी VPN कंपनीज थी जैसे कि Express VPN, Nord VPN, उन्होंने गवर्नमेंट की बात मानने से मना कर दिया बिल्कुल, इसलिए उन्होंने अपने फिजिकल सर्वर्स बंद कर दिए। वर्चुअल सर्वर्स वो ऑपरेट कर सकते हैं और अगर अगर ये लो आता है उसके बाद भी ऑपरेट कर सकते हैं, तो इसलिए वर्चुअल सर्वर्स के थ्रू ऑपरेट कर रहे हैं। बाकी जो अदर VPN कंपनीज हैं उन्होंने कुछ ऑफिशियल नहीं बताया कि हम क्या करने वाले हैं क्या नहीं करने वाले, वो एज it is operate कर रहे हैं। लेकिन लास्ट में आप लोगों को यही बताऊंगा कि अगर आप लोग VPN को यूज़ कर रहे हैं तो ये सोच के बिल्कुल भी यूज़ ना करें कि आप कुछ ऐसा काम उससे कर लेंगे जो कि इलीगल है और आप पकड़े नहीं जाएंगे, क्योंकि हो सकता है कि जिस भी VPN का आप यूज़ कर रहे हो कहीं ना कहीं वो गवर्नमेंट के रूल को मान रहा हो और आपके सारे लॉग्स रख रहा हो, आपकी आईपी एड्रेस क्या है वो उसको पता हो, आपका नाम क्या है, आपकी ईमेल एड्रेस क्या है, आपका फ़ोन नंबर क्या है, क्योंकि आप उस पर जरूर अकाउंट वगैरह भी बनाएंगे तो सारी चीज़ें उनको पता होगी और आप कौन सी वेबसाइट एक्सेस कर रहे हो वो भी उनको पता होगा। अगर आप लोगों के मन में ये वाला क्वेश्चन भी है ना कि VPN को बैन क्यों नहीं किया जाता, तो गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती। गवर्नमेंट ने 2021 के अंदर एक बार ये सोचा भी था, लेकिन ऐसा नहीं किया सकता क्योंकि बड़ी बड़ी कंपनीज वगैरह और बड़े बड़े ऑफिस वगैरह के अंदर है ना VPN को यूज़ किया जाता है अच्छे काम के लिए, ठीक है, अच्छे काम के लिए VPN का यूज़ किया जाता है। अगर आप सिक्योर ब्राउजिंग करना चाहते हैं, मान लीजिए आप अपने फ़ोन के अंदर भी सिक्योर ब्राउजिंग करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कोई भी आप पे अटैक वगैरह ना कर सके, आप बिल्कुल अच्छे तरीके से यूज़ कर सकें internet को, तो आप वहाँ पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी लोग एड्स वगैरह हटाने के लिए, मतलब काफ़ी सारी चीज़ों के लिए VPN का यूज़ किया जाता है। तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि VPN एकदम ही ख़राब चीज़ है, बल्कि अच्छी चीज़ है, लेकिन आपको पता है कि जो चीज़ अच्छी होती है ना उसका गलत यूज़ भी जरूर किया जाता है। तो लास्ट में आप लोगों से बस यही बोलूँगा, अगर आप VPN use कर रहे हैं तो बिल्कुल भी ये सोच के यूज़ ना करें कि आपके बारे में किसी को नहीं पता है। अगर आप अच्छे काम के लिए यूज़ कर रहे हैं तो बिल्कुल आप दिल खोल के यूज़ कीजिए, किसी से डरने की कोई जरूरत नहीं है, ना गवर्नमेंट से ना कहीं से भी, क्योंकि आप अच्छे काम के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आपको कोई क्या ही कर सकता है। लेकिन आप कुछ अगर ऐसा काम करने जा रहे हैं जो कि इलीगल है इंडिया के अंदर या फिर आपको नहीं करना चाहिए, तो ज़रूर आप ध्यान दें इस चीज़ पर, बिल्कुल भी ना करें। आज की हमारी इस टेक वीडियो में सिर्फ इतना ही है। आपको कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में। चैनल अपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। मिलूंगा आप लोगों से ऐसी किसी नेक्स्ट टेक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।